सभी साथियों को स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आज हम रीट एग्ज़ाम 2024 जो प्री का एग्ज़ाम होगा, साथ ही जो आगे आने वाली भर्ती में जो मेंस का एग्ज़ाम होगा, इनके अलावा आपके 1st ग्रेड की जो भर्ती है या 2nd ग्रेड की भर्ती है या अन्य कोई भी शिक्षक भर्ती हो, साथियों उसमें मनोविज्ञान के बाल विकास के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आज हम शिक्षा मनोविज्ञान व बाल विकास से पूरे 30 प्रश्न लेकर आए हैं संपूर्ण सिलेबस से, और आज का ये जो पेपर है ये पेपर नंबर 12 है। शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्वालिटी वाले क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। देखिएगा पहला प्रश्न आपके, देखो आज जो प्रश्नों का लेवल है वो थोड़ा हार्ड रखा गया है, तो ऐसा कुछ नहीं है कि भाई टोटल 30 में से अगर आप 20 प्लस क्वेश्चन भी करते हो तो वो भी एक आपका अच्छा स्कोर रहेगा। देखिए प्रश्न नंबर 1 है, प्रारूपिक बुद्धि सृजनात्मक संबंध को निम्नलिखित में से क्या स्पष्ट करता है? यू आकार का संबंध करता है, या उल्टा यू आकार का संबंध स्पष्ट करता है, या रेखीय नकारात्मक संबंध स्पष्ट करता है, अथवा इनमें से कोई भी नहीं। तो प्रश्न संख्या 1 का आंसर देख लेते हैं। देखो जो प्रारूपिक बुद्धि और जो सृजनात्मक संबंध, इन दोनों में अगर हम बात करें क्या स्पष्ट करता है? उल्टा यू आकार का संबंध। दूसरा विकल्प आपके प्रश्न संख्या 1 का सही आंसर है। दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर 2 है, मेरा मित्र इंजीनियरिंग में डिग्री कोर्स पूरा कर लेने के बाद मैनेजमेंट में स्नातकोत्तर कोर्स कर रहा है, यह कृत्य किस स्थिति का संकेत करता है? स्वलीन चिंतन, अभिसारी चिंतन, अपसारी चिंतन या मूल्यांकनकारी चिंतन। तो देखो स्वलीन जो चिंतन है ये तो किस पर आधारित होता है? कल्पना पर आधारित होता है, और यहाँ तो कल्पना तो की नहीं जा रही है, ओरिजिनलिटी है, तो ये तो गलत हो गया। क्योंकि यहाँ पर देखो इंजीनियरिंग करने के बाद में कौन सा कोर्स कर रहे हैं? मैनेजमेंट का। पहला विकल्प तो यहाँ से आपके हट जाता है। अब देखो अभिसारी चिंतन और अपसारी चिंतन में क्या होता है? अपसारी चिंतन मतलब कुछ नवीन चीज़ें इसमें की जाती है, और अभिसारी चिंतन में जो रेगुलर चलता है, जो सब सोचते हैं, जैसा उसका एक निश्चित जो सॉल्यूशन होता है वही चीज़ें की जाती है। अब यहाँ पर पहले तो क्या की जा रही है? इंजीनियरिंग की जा रही है, और इंजीनियरिंग करने के बाद में मैनेजमेंट किया जा रहा है, तो ये दोनों चीज़ें अलग अलग हो चुकी है। मतलब ये जो संबंध है ये किससे है? अपसारी चिंतन से है। तीसरा विकल्प आपके दूसरे प्रश्न का आंसर है। प्रश्न संख्या 3 की ओर बढ़ेंगे। तीसरा प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा कारक बीमारी से शीघ्र स्वस्थ करने और शारीरिक विपदा के साथ ज़्यादा प्रभावी ढंग से जूझने में सहायता प्रदान करता है? तनाव, आशावाद, टाइप ए कारक और अनुग्रह। तो देखो यहाँ कारक, ये जो 4 कारक दे रखे हैं उनमें से उस कारक को देखना है आपको जिसमें बीमारी से शीघ्र स्वस्थ करने और शारीरिक विपदा के साथ ज़्यादा प्रभावी ढंग से जूझने में सहायता। तो देखो बीमारी से अगर शीघ्र स्वस्थ होना है तो तनाव में तो नहीं रहना पड़ेगा, बल्कि हमें क्या कैसे रहना पड़ेगा, आशावाद के रूप में। तो दूसरा विकल्प आपके प्रश्न संख्या 3 का सही आंसर रहेगा। प्रश्न संख्या 4 की ओर बढ़ेंगे, उससे पहले बता दूं कि यदि आप रीट पात्रता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, रीट प्री भी जिसको आप बोलते हो, रीट प्री एग्जाम 2024 की, और चाहे आपका लेवल 1 हो या लेवल 2 से आप इसकी तैयारी कर रहे हो, तो साथियों स्टडी विद PN Lodha जो एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर उपलब्ध है, जिसका डाउनलोड लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में भी दे रखा है, यहाँ से आप ऐप को डाउनलोड करके अभी हाल ही में एक कोर्स लॉन्च किया गया है, उस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। देखिए चौथा प्रश्न है, जैविक और बौद्धिक स्वनियमन को कहते हैं साम्य धारण, संतुलन, आत्मसातकरण और समंजन। तो इनमें से जैविक और बौद्धिक स्वनियमन को किस नाम से जाना जाता है? प्रश्न नंबर 4 का आंसर देखें तो जो जैविक और बौद्धिक स्वनियमन है इसको साम्य धारण के नाम से जाना जाता है। पहला विकल्प आपके चौथे प्रश्न का सही आंसर है। प्रश्न नंबर 5 की ओर बढ़ेंगे। पांचवा प्रश्न है आपके गिलफोर्ड के द्वारा, यहाँ पर गिलफोर्ड ने जो अपना बुद्धि का मॉडल दिया था, इस बुद्धि के मॉडल में निम्नलिखित आयाम सृजनात्मकता की अवधारणा की व्याख्या करते हैं: प्रचालन, विषय वस्तु, उत्पाद और एक व दो। तो यहाँ देखो गिलफोर्ड ने बुद्धि का कौन सा सिद्धांत दिया था, 3D model. ठीक है, 3D model इनके द्वारा जो त्रिविमीय सिद्धांत भी जिसको कहते हैं या संक्रिया उत्पाद का सिद्धांत भी जिसको कहते हैं, ये सिद्धांत गिलफोर्ड के द्वारा दिया गया था। अब यहाँ सृजनात्मकता की अवधारणा की व्याख्या जो करे तो साथियों इन्होंने तीन चीजें बताई थी। एक तो बताया था विषय वस्तु, एक बताई थी इन्होंने संक्रिया और एक बताया था इन्होंने उत्पाद। अब इनके भी अलग अलग भाग बताए थे, जिसमें अगर हम सृजनात्मकता या अपसारी चिंतन की बात करें तो ये इन्होंने किसमें बताया था, संक्रिया में बताया था। संक्रिया को ही प्रचलन के नाम से जाना जाता है। इस वजह से पांचवें प्रश्न में आपके जो पहला विकल्प है यह आपका आंसर होगा। प्रश्न नंबर 6 की ओर बढ़ेंगे। देखिएगा छठे प्रश्न को, दो समान अवांछनीय लक्ष्यों के बीच द्वंद्व प्राय जिसका समाधान नहीं हो पाता कहलाता है। उपागम उपागम द्वंद्व, उपागम परिहार द्वंद्व, परिहार उपागम द्वंद्व या परिहार परिहार द्वंद्व। तो देखो दो समान मतलब एक जैसे, अवांछनीय लक्ष्य, अवांछनीय का मतलब क्या होता है, जिसको हम नहीं चाहते हैं, उनके बीच में द्वंद्व, मतलब हम दोनों को नहीं चाह रहे कि भाई दोनों चीज़ें अपन एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं और उसका हम समाधान भी हमें नहीं मिल पा रहा है, लेकिन फिर भी किसी एक को चुनना पड़ेगा। जैसे उदाहरण के रूप में अगर हम देखें, मान लीजिए कि भाई आपको शादी के लिए दो लड़कियां बताई, घर वालों ने बोल दिया कि या तो इससे कर ले या इससे कर ले। अब आपको दोनों पसंद नहीं है, आपको कोई तीसरी पसंद है, लेकिन आपके पास ये दो ही ऑप्शन है। तो इस प्रकार का जो द्वंद्व होता है उसको परिहार परिहार द्वंद्व के रूप में जाना जाता है। चौथा विकल्प आपके प्रश्न संख्या 6 का सही आंसर है। प्रश्न संख्या 7 की ओर बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर 7 है, धारण एवं परिवर्तनीय का संबंध जीन पियाजे के सिद्धांत की किस अवस्था से है? संवेदी गत्यात्मक अवस्था, औपचारिक प्रक्रियात्मक अवस्था, पूर्व प्रक्रियात्मक अवस्था या मूर्त प्रक्रियात्मक अवस्था। देखो प्रक्रियात्मक कह दो या संक्रियात्मक कह दो, एक ही है, अलग अलग नहीं है ये। तो जो जीन पियाजे ने जो सिद्धांत दिया था संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, चार ही अवस्थाएं बताई थी, संवेदी, फिर उसके बाद में आपके पूर्व संक्रियात्मक, तीसरी मूर्त और चौथी औपचारिक। यहाँ पर धारण और परिवर्तनीय का संबंध जिस अवस्था से बताया गया है वो अवस्था प्रश्न नंबर 7 में देखना है। और साथियों धारणा और परिवर्तन ये दोनों ही चीजें जीन पियाजे के सिद्धांत की कौन सी अवस्था से संबंधित है? मूर्त संक्रियात्मक अवस्था से, जो लगभग 7 वर्ष से लेकर के 11 वर्ष तक की अवधि तक चलती है। तो फोर्थ विकल्प सातवें प्रश्न का आंसर है। प्रश्न नंबर 8 की ओर बढ़ेंगे। आठवां प्रश्न है, संज्ञानात्मक मानचित्र का संबंध है बंडूरा से, सेलिगमैन से, टोलमैन से या वाल्पे से। तो इनमें से जिसका संबंध संज्ञानात्मक मानचित्र से है वो आपको देखना है। देखो प्रेक्षणात्मक अधिगम का संबंध तो किससे? बंडूरा से। अधिगमित असहायतापन का जो संबंध है ये किससे? सेलिगमैन से। और संज्ञानात्मक मानचित्र का संबंध किससे? टोलमैन से है। तो इस प्रकार आपके प्रश्न नंबर 8 का जो तीसरा विकल्प है यह आपका आंसर होगा। नौवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर 9 है, RT 2009 के अनुसार कक्षा 1 से 5 तक के विद्यालय में शिक्षक छात्र अनुपात होता है 1:40, 1:35, 1:30 और 1:20। देखो अगर डायरेक्टली आपसे पूछ ले, प्राथमिक विद्यालय की बात की जा रही है भाई, 1 से 5 का मतलब PS school जो प्राइमरी स्कूल है उनकी बात है, और उसमें कुछ भी नहीं दे रखा है, डायरेक्ट पूछे तो फिर अनुपात 30 छात्रों पर एक शिक्षक की नियुक्ति होती है। लेकिन अगर प्राथमिक विद्यालय में ही अगर छात्रों की जो संख्या है यूँ दे रखा है कि 200 या 200 से अधिक छात्र है तो वहाँ पर शिक्षक छात्र अनुपात कितना रहेगा? फिर वहाँ पर एक जो शिक्षक है उसके अंतर्गत 40 बच्चे रहेंगे, फिर ये अनुपात 30:1 की जगह 40:1 हो जाएगा। लेकिन कब? जब यहाँ पर आपके प्रश्न में 200 या 200 से अधिक छात्र संख्या दे रखी हो तभी हो पाएगा ये। तो यहाँ तो नहीं दे रखी है, इस वजह से आपके 1:30 वाला सही रहेगा, तीसरा विकल्प प्रश्न 9 में। 10वें प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। 10वां प्रश्न है, एक आदमी अपने बॉस का गुस्सा अपने बच्चे पर निकालता है, यह निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? प्रक्षेपण का, प्रतिक्रिया विधान, विस्थापन या प्रतिगमन। तो देखो प्रक्षेपण का मतलब तो क्या होता है, जो अपने जो कमियां हैं, जो गलतियां हैं वो दूसरों के ऊपर थोपा जाता है। और यहाँ पर क्या किया जा रहा है कि आदमी अपने बॉस का गुस्सा अपने बच्चे पर, मतलब गुस्सा तो किस पर आ रहा था? बॉस पर, लेकिन उसका कुछ कर नहीं सकता, इसलिए वो अपना गुस्सा किस पर निकाल रहा है? बच्चे पर। तो साथियों इसको विस्थापन के नाम से जाना जाता है। कमजोर पर गुस्सा निकालना क्या कहलाता है? विस्थापन कहलाता है। जबकि पूर्व की अवस्था में लौटना क्या कहलाता है? प्रतिगमन कहलाता है। तो थर्ड विकल्प आपके 10वें प्रश्न का आंसर है। प्रश्न संख्या 11 की ओर बढ़ेंगे। देखिएगा प्रश्न नंबर 11 में क्या है, 11वां प्रश्न, भय के अधिगम को निम्नलिखित में से किसके द्वारा सर्वोत्तम व्याख्या की जा सकती है? क्रिया प्रसूत अनुबंधन, क्लासिकल अनुबंधन, प्रेक्षणीय अधिगम या अव्यक्त अधिगम। तो भय के अधिगम की व्याख्या आपको करना है और भय से संबंधित चीजें जो क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी है, जिसको हम प्राचीन अनुबंधन का सिद्धांत भी कहते हैं या शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत भी जिसको कहा जाता है, किसके द्वारा दिया गया है ये सिद्धांत? पावलोव के द्वारा दिया गया। बिल्कुल इसी में भय की सर्वोत्तम व्याख्या की गई है। दूसरा विकल्प आपके प्रश्न 11 का आंसर होगा। प्रश्न नंबर 12 की तरफ बढ़ेंगे। 12वें प्रश्न में यहाँ आपके है, संवेगों के सिद्धांतों में सबसे बाद का सिद्धांत है डार्विन का, जेम्स लेंगे का, कैनन बोर्ड का या स्केक्टर सिंगर का। तो इन चारों में से जिसका सबसे बाद वाला सिद्धांत आपके संवेगों से संबंधित है वो इनमें से कौन से हैं? 12वें प्रश्न का आंसर देखें तो साथियों डार्विन, जेम्स लेंगे और कैनन बोर्ड, इनके बाद में स्केक्टर सिंगर के द्वारा सिद्धांत दिया गया था संवेगों से संबंधित। तो सबसे बाद में फिर चौथे विकल्प में दे रखा है, तो फोर्थ विकल्प ही 12वें प्रश्न का आंसर है। 13वां प्रश्न पूछ रहा है आपसे, प्रेक्षण अधिगम में निम्नलिखित नहीं होता है: अभिप्रेरणा, प्रबलन, धारणा और अवधान। तो देखो प्रेक्षण अधिगम, प्रेक्षण का मतलब होता है अवलोकन। बालक जो अवलोकन आधारित अधिगम करता है उसे ही प्रेक्षण अधिगम कहते हैं। अब जैसे किसी बालक के द्वारा कुछ लोगों को कुछ क्रियाकलाप करते हुए देखा और उसने उस व्यवहार को करना सीख लिया, तो साथियों उसमें इनमें से क्या नहीं होता है? 13वें प्रश्न का आंसर देखें तो भाई इसमें प्रेक्षण अधिगम में प्रबलन नहीं होता है। विकल्प 2 आपके प्रश्न संख्या 13 का आंसर है। प्रश्न संख्या 14 की ओर बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर 14 है, मात्रात्मक व्यक्तिगत क्षमता रूपी प्रक्रिया को कहा जाता है विकास, वृद्धि, संतुलन या परिपक्वता। तो देखो मात्रात्मक की बात की जा रही है, एक शब्द आता है मात्रात्मक, एक शब्द कौन सा होता है? गुणात्मक। देखो मात्रात्मक का मतलब क्या होता है? जैसे किसी की लंबाई में बढ़ोतरी होना या फिर किसी के वजन में बढ़ोतरी होना, तो इन चीज़ों में बढ़ोतरी होना, ये चीज़ें किसके अंतर्गत आती है? अभिवृद्धि के अंतर्गत आती है। तो वृद्धि वाला जो दूसरा विकल्प है 14वें का आंसर है। नेक्स्ट 15वें प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर 15 है, फ्रायड के अनुसार परा अहम का विकास निम्नलिखित का परिणाम है: विलोम लिंग वाले माता पिता के साथ तादात्म्य, ओडिपस या इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स का समाधान, उम्र बढ़ना या शरीर रचना श्रेष्ठता। तो देखो सिगमंड फ्रायड ने जो सिद्धांत दिया है उसमें अहम है, इदम है, परम अहम है, ये चीज़ें इन्होंने बताई थी। अब परम अहम का जो विकास होता है ये किसका परिणाम माना जाता है, ये सिगमंड फ्रायड के अनुसार आपको बताना है। तो साथियों सिगमंड फ्रायड के अनुसार परम अहम का जो विकास व्यक्ति में होता है वो होता है किसके कारण? ओडिपस जो ग्रंथि होती है या इलेक्ट्रा जो ग्रंथि होती है, इनका समाधान, मतलब विपरीत लिंग के प्रति आकर्षण नहीं होना। तो दूसरा विकल्प आपके प्रश्न संख्या 15 का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे साथियों।
देखो प्रश्न नंबर 17 है, बाल विकास परिणाम है, किसका परिणाम है बाल विकास? छात्र व विद्यालय के बीच जो अंतःक्रिया होती है उसका, वंशानुक्रम व वातावरण के बीच जो अंतःक्रिया होती है उसका, या बालक व वातावरण के बीच जो अंतःक्रिया होती है उसका, या इनमें से कोई नहीं। तो बाल विकास जो है किसका परिणाम माना जाता है? वंशानुक्रम और वातावरण के बीच अंतःक्रिया का ही परिणाम माना जाता है बाल विकास को। दूसरा जो विकल्प है प्रश्न नंबर 17 का आंसर है। प्रश्न संख्या 18 की ओर बढ़ेंगे। 18वां प्रश्न है, प्रथम नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के अंतर्गत कौन सा कार्यक्रम नहीं चलाया गया? पर्यावरण को पाठ्यक्रम में शामिल किया गया, पहला विकल्प। दूसरा है सतत व समग्र मूल्यांकन का विचार प्रस्तुत किया गया। तीसरा है जवाहर नवोदय विद्यालयों की स्थापना की गई। और चौथा है शिक्षा को बोझ रहित करने का विचार दिया गया। तो इनमें से भाई देखो, पहली देश की पहली शिक्षा नीति तो 1968 में आई थी और दूसरी आई थी 1986 में, जिसको प्रथम नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के नाम से भी जाना जाता है। साथियों इसके अंतर्गत पर्यावरण को भी पाठ्यक्रम में शामिल किया गया था, CCE का विचार प्रस्तुत किया था और जवाहर नवोदय विद्यालयों की स्थापना भी की गई थी। लेकिन शिक्षा को बोझ रहित करने का जो विचार है ये प्रथम नई राष्ट्रीय शिक्षा 1986 ने नहीं दिया था। चौथा विकल्प आपके प्रश्न संख्या 18 का उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 19 की ओर बढ़ेंगे। तो 19वां प्रश्न पूछ रहा है, अच्छा प्रश्न है 19वां प्रश्न, अच्छे से देखना प्रश्न नंबर 19 को। मैस्लो के पदानुक्रम के अनुसार निम्नलिखित आवश्यकताओं को क्रमानुसार बताइए। पहला है सम्मान की आवश्यकता, दूसरा है प्रेम संबंधता, तीसरा है शारीरिक आवश्यकता, चौथा है सुरक्षा की आवश्यकता और पांचवा है स्वसिद्धि। अब ये 1 2 3 4 5, 5 आवश्यकता इन्होंने बताई थी। अब इनको ABCD के क्रम में हमने जमा रखा है। तो सबसे पहले कौन सी आवश्यकता आती है साथियों? सबसे पहले जो है व्यक्ति शारीरिक आवश्यकता की पूर्ति करता है, तो शारीरिक आवश्यकता तीनों में दे रखा है सबसे पहले। फिर शारीरिक आवश्यकता की पूर्ति करने के बाद में व्यक्ति के द्वारा सुरक्षा की आवश्यकता की पूर्ति की जाती है, तो सी और डी में दूसरे नंबर पे 4 4 दे रखा है, तो ए और बी तो गलत हो गया। इसके बाद में साथियों कौन सी आवश्यकता को पूरा किया जाता है? प्रेम संबंधी आवश्यकता को, तो ये सिर्फ डी में दे रखा है। इसके बाद में सम्मान की आवश्यकता और सबसे अंत में स्वसिद्धि या आत्मसिद्धि की आवश्यकता पूरी होती है। अर्थात आपके प्रश्न 19 में डी वाला जो चौथा विकल्प है ये आपका आंसर होगा। 20वें प्रश्न को देखेंगे, प्रश्न नंबर 20 है, जीवन का सबसे दुख का काल है। मध्य संधि काल, वयः संधि काल, उत्तर संधि काल और मिश्रित संधि काल। तो जीवन का सबसे दुख का जो काल है, नॉर्मली हम जानते हैं कि किसको कहते हैं, किशोरावस्था को कहते हैं। और किशोरावस्था का ही एक अन्य नाम क्या है साथियों, वह है संधि काल है। इस वजह से दूसरा विकल्प आपके प्रश्न संख्या 20 का आंसर है। 21वें प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर 21 पूछ रहा है, अस्पष्ट उद्दीपकों की व्याख्या में किस मन की भूमिका महत्वपूर्ण होती है? चेतन मन, अर्धचेतन मन, अचेतन मन और इनमें से कोई नहीं। तो अस्पष्ट उद्दीपक मतलब क्लियर नहीं होते हैं वो बिल्कुल। अस्पष्ट उद्दीपकों की व्याख्या का आंसर देखते हैं। अस्पष्ट उद्दीपकों की बात की जा रही है साथियों, और अस्पष्ट जो उद्दीपक होते हैं इनकी व्याख्या, जिस मन की भूमिका, इनकी व्याख्या में जिस मन की भूमिका महत्वपूर्ण होती है वो होता है हमारा अचेतन मन, जो संपूर्ण मस्तिष्क का कितना होता है 9/10 अथवा 90%। विकल्प आपके जो 3 हैं, 21वें प्रश्न का आंसर होगा। प्रश्न संख्या 22 की तरफ बढ़ेंगे। 22 में पूछ रहा है आपसे, कुछ लोगों का मानना है कि कुछ वस्तुएं भाग्यशाली होती है और सफलता पाने में उनकी सहायता करती है। ऐसे अंधविश्वास निम्नलिखित का परिणाम होते हैं: अंतर्दृष्टि, व्यवहार आशोधन का कार्यक्रम, ऑटो शेपिंग या स्व आकृतिकरण या टोकन अर्थव्यवस्था तंत्र। तो 22 का आंसर बताइए, 22वें प्रश्न में कौन सा आंसर सही रहेगा? देखो, देखा होगा आपने, कुछ लोग अपने गले में कुछ चीज़ें धारण करके रखते हैं या अंगूठी पहन के रखते हैं या अन्य और कोई चीज़ हो सकती है। क्या मानते हैं कि अगर ये वस्तु मेरे पास है तो मैं किसी भी चीज़ में सफल हो सकता हूँ। और ऐसे अंधविश्वास जिसका परिणाम होते हैं उसको क्या कहा जाता है? ऑटो शेपिंग या स्व आकृतिकरण। तीसरा विकल्प 22वें प्रश्न का आंसर होगा साथियों। प्रश्न संख्या 23 की ओर बढ़ेंगे। 23 में पूछ रहा है CWSN का अर्थ है मजबूत आवश्यकता वाले बालक, एकांगी आवश्यकता वाले बालक, विशिष्ट आवश्यकता वाले बालक और मृदु आवश्यकता वाले बालक। तो देखो CWSN के जो बालक होते हैं अलग अलग इनकी कैटेगरियां होती है हालांकि CWSN में, लेकिन अगर CWSN का पूरा नाम देखें तो CWSN का पूरा नाम है विशिष्ट आवश्यकता वाले बालक अथवा विशेष आवश्यकता वाले बालक। विशिष्ट की जगह विशेष शब्द भी आ सकता है। तीसरा विकल्प आपके 23 का सही आंसर होगा। 24 की तरफ बढ़ेंगे। 24वां प्रश्न देख लेंगे साथियों। प्रश्न संख्या 24 में क्या है आपके? शिक्षण का सत्तावादी स्तर है, शिक्षक केंद्रित है, छात्र केंद्रित है, प्रधानाध्यापक केंद्रित है या अनुभव केंद्रित है। तो शिक्षण का जो सत्तावादी स्तर होता है, सत्तावादी स्तर का मतलब यहाँ पर शिक्षक केंद्रित से लिया जाता है, जिसमें ज़्यादा सक्रिय कौन रहता है? शिक्षक रहता है। पहला विकल्प आपके 24वें प्रश्न का आंसर होगा। 25वें प्रश्न को देखेंगे। 25 विषम को चुनिए, जो विषम है मतलब अलग है, उसका चुनाव आपको 25वें प्रश्न में करना है। आवश्यकता, प्रेरणा, प्रोत्साहन और दंड। तो इनमें से जो आपको अलग लगे, अजीब सा लगे, मतलब तीनों से हटके लगे, उसका चुनाव आपको 25 में करना है। और इनमें से प्रेरणा देना, प्रोत्साहित करना, ये तो एक जैसे लग रहे। अब आवश्यकता या दंड, तो साथियों नेगेटिव चीज यहाँ पर क्या है? दंड है। चौथा विकल्प आपके 25वें प्रश्न का आंसर होगा। 26 की ओर बढ़ेंगे।
26वां प्रश्न है, पिछड़े बालकों के लिए शैक्षिक लब्धि की अवधारणा किसने दी थी? तो गार्टन ने, शोनेल ने, बर्टन हॉल ने या सिरिल बर्ट ने। तो इनमें से जिनके द्वारा पिछड़े बालकों के लिए शैक्षिक लब्धि की अवधारणा दी गई थी वो कौन थे? सिरिल बर्ट थे। चौथा विकल्प आपके 26 का सही आंसर है। 27 की ओर बढ़ेंगे। 27वां प्रश्न पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम को प्रदर्शित करता है? तीन कथन है, तीन क्या चार कथन है, इनमें से जो यहाँ पर अधिगम को प्रदर्शित कर रहा है वो 26 27 में देखेंगे। तो पहला विकल्प है हाथ जोड़कर अध्यापक का अभिवादन करना, दूसरा है डर लगने पर हाथ कपकपाना, तीसरा है चढ़ना, भागना व फेंकना 3 से 5 वर्ष की अवस्था में, और चौथा है इनमें से सभी। तो जो देखो 5 वर्ष का जो बालक है वो चढ़ना, भागना, फेंकना ये सीख जाता है, लेकिन इसको हम अधिगम नहीं, ये परिपक्वता के कारण होता है। ये तो मतलब मैच्योरिटी जैसे जैसे उसकी उम्र बढ़ती जाएगी उसके कारण हो रहा है। डर लगने पर हाथ कपकपाना ये तो स्वाभाविक क्रिया है, लेकिन हाथ जोड़कर अध्यापक का अभिवादन करना ये क्या है? अधिगम को प्रदर्शित कर रहा है। 27 में पहला जो विकल्प है आपका आंसर होगा। 28वें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। मोडस्ले व्यक्तित्व परीक्षण की व्याख्या किसने की? मार्गन एवं मुर्रे या आइनजेक या केटल या रोजेनोव। तो इनमें से जिनके द्वारा मोडस्ले व्यक्तित्व परीक्षण की व्याख्या की गई थी वो कौन से विकल्प में दे रखा है? साथियों यहाँ पर आइनजेक के द्वारा ही मोडस्ले व्यक्तित्व परीक्षण की व्याख्या दी गई थी। दूसरा विकल्प आपके 28वें प्रश्न का आंसर होगा। अब सेकंड लास्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। 29वां प्रश्न क्या है? अगर अच्छा लगे वीडियो तो लाइक करके जाइएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। 29वां प्रश्न पूछ रहा है, पृथक कक्षाओं एवं संवर्धन कार्यक्रमों का प्रयोग शिक्षा के लिए किया जाता है। प्रतिभाशाली बालकों की शिक्षा के लिए, निम्न शैक्षिक उपलब्धि बालकों के लिए, दोनों के लिए, इनमें से कोई नहीं। तो साथियों देखो, पृथक कक्षा तो भले आप निम्न शैक्षिक उपलब्धि जो बालक होते हैं, निम्न शैक्षिक उपलब्धि जिनकी पाई होती है उनके लिए भी कर सकते हो, लेकिन संवर्धन कार्यक्रमों का प्रयोग इनके लिए नहीं, केवल प्रतिभाशाली के लिए करते हैं। तो पृथक कक्षा भी लगा सकते हो उनके लिए। इस वजह से पहला ही विकल्प आपके 29वें प्रश्न का सही उत्तर है। 30वां प्रश्न देखेंगे मित्रों, अंतिम क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? एक शिक्षक की भावनात्मक बुद्धि लब्धि उच्च है, इसका तात्पर्य है वह उच्च बुद्धि वाला है, वह उच्च अनुशासन प्रिय है, वह सृजनात्मक है और वह संतुलित व्यवहार रखता है। तो देखो भावनात्मक बुद्धि उसकी ऊंची है, इमोशनल इंटेलिजेंस जिसको हम कहेंगे, ये इसकी उच्च है साथियों। इसका मतलब है कि वह संतुलित व्यवहार रखता है। चौथा विकल्प आपके प्रश्न संख्या 30 का सही उत्तर है। तो ये बाल विकास का पेपर नंबर 12 हम कंप्लीट कर चुके हैं। किसी प्रश्न में अगर कोई आपको डाउट लगे तो उसके लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो।